दुनिया में अगर सभी चीजें खत्म भी हो जाएं तो एक चीज जो कभी भी आउट ओफेशन नहीं होगी वो है खाना अरे भाई खाना खाना कौन बंद कर सकता है इंसान जीता ही खाने के लिए है लेकिन खाना खाने से ज़्यादा जरूरी है ये देखना कि आप खा क्या रहे हैं क्योंकि हम आपको बता दे कि इस दुनिया में कुछ ऐसे भी वेंजन मौजूद हैं जिने खाने के बाद आप अपना दूसरा मील ले पाएंगे या नहीं इसकी कोई गैरंटी नहीं है और अगर आपको हमारी बात पर विश्वास नहीं हो रहा तो कोई बात नहीं वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा आपको पूरा विश्वास अपने आप ही हो जाएगा बुल फ्रॉग बुल फ्रॉग जिसे अमेरिकन बुल फ्रॉग भी कहकर बुलाते हैं जहां अमेरिका और साउथ अफरीका की लोग इन्हें नाश्टा बना लेते हैं जिहां दोस्तों जिस म हम आपको बता दें कि इसे खाने में कोई दिक्कत नहीं है बस इस बात पर ध्यान देना होता है कि आप किस साइज का लैक बीश खा रहे हैं क्योंकि अगर बुल फ्रॉग साइज में बड़ा है तो कोई प्रॉबलम नहीं है लेकिन अगर इसका साइज छूटा है तो इसकी जैसे कई सारी बीमारियां हो जाती है और कई लोगों की तो जाने भी जा चुकी हैं लेकिन फिर भी लोग इसे बड़े चाल सखाते हैं ऐसे में आपको दमाग में ये सवाल हमेशा आता है कि जब खाने की इतनी सारी चीज़ें दुनिया में मौजूद हैं तो लोग क्यों इस खाने से किसकी मौथ हो सकती है लेकिन हम आपको बता दे कि आप लोगों ने अभी तक इसके बारे में सिर्फ अच्छे अची बाते सुनी है क्योंकि कई रिसर्च में पता चला है कि अगर इसे बिना पकाये खाया जाए तो ये जानलेवा साबित हो सकता है क्योंकि इसे कच् कर खाने में आपकी भलाई है वैसे elderberry के फायदे सुनने के बाद ये मत समझ जाईएगा कि आगे हम आपको हर डेंजर फूल के फायदे बताने वाले हैं आगे देखिए ऐसे खतरनाख फूड्स इस वीडियो में माजूद हैं जिनके बारे में सुनकर आप भी चकर आ जाएंग सीफूड ऐसी चीज है जो बहुत से लोग खाते हैं खास करके चाइना जापान कोरिया जैसे देशों में लेकिन अगर आपको बलड काम्स खाना पसंद है तो जरा संभल कर क्योंकि ये बहुती ज़ादा खतरनाख है वैसे तो ये दुनिया में सिर्फ एक ही जगा पर खाय और हमें नहीं लगता कि हमें उस जगा का नाम आपको बताने की भी जरूरत है क्योंकि जिस देश में किसी भी चीज को खाय जा सकता है उस देश का नाम और कुछ नहीं बलकि चाइना ही होगा ना और चीन के शंगाई शहर में इसे सबसे ज़ादा खाय जाता है वैसे अगर आपको इसके बनने का तरीका बताएं तो आप हैरान हो जाएंगे क्योंकि ना ही इसे पकाया जाता है ना ही रोस्ट किया जाता है इसे सिर्फ गरम पानी में उबाला जाता है अब आप समझ लीजिए कि चीनी लोग इसे भी जिंदाए खा जाते हैं इसका सबूत आप इस हरकतों से बाज कहाने वाले हैं आक्टोपस बेशक आप लोगों ने आक्टोपस का नाम सुना होगा क्योंकि आक्टोपस अकसर लोगों को फिल्म और कार्टून वगरे में दिख जाते हैं पर वो सब तो छोड़िए लोग इन आठ पैरों वाले जानवर को खाने का भी शौ लेकिन जिन्दा उक्टोपस ने इन्हें अपना नाश्टा बनाने की सोच ले जिस कारण इनके आसू तक निकल गए पर फिर भी ये आपको चीन के हर दूसरे रेस्टोरेंट में खाने को मिल जाएंगे और ये आपकी प्लेट में ऐसे घूमेंगे कि आपको देख कर ही क्योंकि ये कुछ और नहीं बल्कि बंदर का सर है जी हां यहां के लोग मंकी हैट को खाते हैं और वो भी जिन्दा कई रेस्टोरेंट ऐसे भी है जिनमें बंदर को मार कर सीधा उनका सर थाली में परोस दिया जाता है और लोग इसे बड़े चाव से खा भी लेते हैं क्यों उसे ही मारने की प्रथा बनाने में लगे हुएं उपर से ये लोग इस बात को भी बहुत अच्छे से जानते हैं कि से खाने से हजारों तरह की बीमारियां होती है लेकिन इन्हें बीमारियों से क्या इन्हें तो दुनिया भर में बीमारी फैलाने से मतलब है जो इन्होंने पहला भी दिये दोस्तों उम्मीद है आपको अपने हूस्टों दोस्वाइम की इस वीडियो में काफी मजा रहा होगा और अगर हां तो भाईया साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हम फ्यूचर में भी ऐसे वीडियो लाते रहें हाकरल बात करें अगर आइलेंड की तो वैसे तो ये बहुत ही खुबसुरत देश है लेकिन यहां के लोग कोछ ऐसा खाते हैं जिसके बारे में हम नॉर्मल लोग सूच भी नहीं सकते क्योंकि यहां का फेवरेट फूड हाकरल है जिया यह फूड शार्क फिश से बनाया जाता और शार्क से बनने वाला यह फूड काफी अलग तरीके से बनाया जाता है जिसमें सबसे पहले शार्क फिश को पकड़ कर कई टुकडों में काड़ दिया जाता है उसके बाद इसे साथ दिनों तक जमीन के अंदर रखा जाता है और फिर फर्मेंटेशन के प्रोसेस के भी ना हो पाए अब आप खुद ही सोचे इतने बदबुदार चीज से बनने वाले फूड को लोग बड़े मज़े से खाते हैं क्योंकि जिस मीट को चार से पांच महीनों तक ऐसे ही रख दिया गया हूँ वो किसी जहर से कम नहीं होगा लेकिन अब इन लोगों को कौन बता है कि इने तो शार्क खाना बहुत पसंद है जिसे भारी मातर में खाती भी हैं पफर फिश क्या कभी आप लोगों ने पफर फिश के बारे में सुना है क्योंकि ये दुनिया की सबसे खतरनाक मचली है जिसके अंदर जहर पाया जाता है लेगिन फिर भी जापान के लोगों क कि माने तो इस मचली से इतना प्यार करते हैं कि लोग हर दूसरे तीसरे दिनी से खाने पहुंच जाते हैं। अब इसके जहर का अंदाजा आप इसी बात से लगा लिजिए कि इसे काटने के लिए स्पेशलेस्ट शैफ चाहिए होता है जिने पता हो कि पफर फिश कैसे बनाए जाती है। चीज का नाम सुनते हैं हमारे मुँँ में फानी आ जाता है। लेकिन अब हम आपको जिस चीज के बारे में बताने जा रहे हैं उसके बनने के तरीके के बारे में सुनकर शायद आप नॉर्मल चीज भी खाना बंद कर दें। इस पर अपना अंडा दे सके उसके बाद इसे किसी अंधेरे कमरे में जहाँ पर सूरज की रोश्णी ना पड़े उस जगह पर तीन-चार महीनों के लिए बंद कर दिया जाता है फिर इन तीन-चार महीनों में इस चीज के उपर कई सारे कीडे मकोडे पढ़ने शुरू हो जाते है और इसे खाने से पहले इनसान को चक करना पड़ता है कि कहीं वो चीज के साथ कीडे मकोडे तो नहीं अपने पेट में खाये ले जा रहा है इसे बनने के तरीके की वज़े से इस चीज को यूरोप में बंद कर दिया गया लेकिन अभी भी ब्लैक मार्केट में इसे काफी महेंगे रेट पर बेचा भी जाता है और खरीदने वाले बड़े चाव से खरीद कर खाते भी है अकी हम आपको बता दे कि अकी वेस्ट इंडीज के लोगों का फेवरेट फल है लेकिन इसे खाने से भी कई लोगों की मौत हो चुकी है जी हाँ आपने बिल्कुल सही समझा इस दुनिया में कुछ ऐसे फल भी पाय जाते हैं जिने कच्चा खाने से इंसान निपढ़ सकता है ऐसे में अकी भी उनी फलों में से एक है हाला कि यहां की लोगों को ये बात बहुत अच्छे से पता है कि इसे तब तक बिल्कुल ना खाया जाये जब तक इसे पूरी तरह से पकाया ना हो क्योंकि अगर घलती से भी किसी ने इसे बिना पकाय खा लिया तो काम गड़ बड़ो सकता है इसके अंदर टॉक्सिक एलिमेंट मौझूद है जो इंसान के लिए बहुती ज़्यादा खतरनाक है ऐसे में इसे कच्चा खाने के एक घंटे के अंदरी हॉस्पिटल नहीं लिजाया गया तो काफी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है स्टार फ्रूट अब जिस फल के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं ये शायद आपने भी कभी नगभी खाया हो क्योंकि स्टार फ्रूट यानि की कमरक काफी ज़्यादा खतरनाक है जिनकी किड्नी खराब है वो तो इसके बारे में सोचे भी नहीं क्योंकि एक रिसर्च में पता चला है कि इसे खाने से कई लोगों की मौत हुई है और जब रिसर्चर इस बात की तहता गए तो पता चला जिनकी किड्नी खराब है उनके लिए फल जान लेवा है जिसे खाने से पहले तो पेट में दर्द होता है और फिर दर्द इतना ज़ादा बढ़ जाता है कि इसे बरदाश करना ही मुश्किल हो जाता है हाला कि जिन लोगों को किड्ने की समस्या नहीं है वो इस फल को खा सकते हैं और अगर आपने खाया है तो हमें कॉमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिए बाकी दोस्तों आज के लिए बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी अगर हाँ तो साथ ही वीडियो के लिए हमें कॉमेंट कर दीजिए और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो को लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद